में दोस्तों सौ रुपये Deposit करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अब आपके अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुकी है, वहाँ पर फाइल में आपके डॉक्यूमेंट सबमिट हो चुके हैं, तो दोस्तों उसके बाद में आपको क्या करना होता है, यहाँ पर सौ रुपये Deposit करने होते हैं। तो दोस्तों सौ रुपये Deposit करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ बैलेंस पर क्लिक करेंगे आप, बैलेंस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, ठीक है। बैलेंस पर क्लिक करने के बाद आगे की प्रोसेस होगी। तो यहाँ आप, आप बैलेंस पर क्लिक कर दिए।
बैलेंस पर क्लिक करने के बाद में ये यहाँ पर आपको आ रहा है, तो आपको क्या करना है, इसमें ऑल जूम करके देखें तो इसमें दोस्तों आपको ये अपने आप सो हाल है, यानी एक तो ऑप्शन इसमें सौ वाल आ गया है, एक हाइट जीरो। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, सौ हाल को हटाकर इसमें हाइट हाइड करना है दोस्तों, है ना, हाइड। और फिर क्या करेंगे दोस्तों आप, इसके बाद ऑल करेंसी पर आपको करना है आई एन आर. यहाँ क्या करेंगे, I N R, I N R, I N R आपको कर देना है। ये हो गया इस पर I N R. I N R, I N R और फिर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ जैसे ही आप I N R पर क्लिक कर, करेंगे तो इंडियन करेंसी आ जाएगी, इंडियन रुपीज़ आ जाएगी। और यहाँ आपको दो ऑप्शन दिखाए गए हैं, एक ऑप्शन है Deposit और एक ऑप्शन है विड्रॉल। तो आपको सौ रुपये Deposit krna है दोस्तों, तो सौ रुपये Deposit कर के लिए आप Deposit ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे Deposit, Deposit ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इनका bank detail, BTRL exchange का बैंक डिटेल आ जाता है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर ये अपने बैंक डिटेल, अकाउंट नंबर, यहाँ इनके बैंक डिटेल है, यहाँ इनके अकाउंट नंबर है, या इनके बैंक का नाम है, इनके एच एड एफ सी जो भी इनके I F C code हैं, और ये इनकी क्या है दोस्तों, U P I transaction I D. हमें इस चीज़ को यहाँ पर दोस्तों क्या करना है, कॉपी करनी है, ठीक। इसके बाद में यहाँ इसका पर्सनल जो रिमार्क दर्शा रखा है, और नीचे देखें दोस्तों क्या है, यहाँ इसने अमाउंट है। अगर अमाउंट है ऊपर ट्रांजैक्शन आईडी यूपीआई कई जगह दर्शाता है तो यूपीआई करेंगे, अमाउंट है तो सीधी अमाउंट ही। यहाँ ट्रांजैक्शन रेफरेंस आईडी हमें मिलेगी, देखो कैसे मिलती है, अभी मैं बताऊंगा वीडियो में आगे, पूरा वीडियो को ज़रूर देखें। कंफर्म ट्रांजैक्शन आईडी है और फिर रिमार्क। तो हमें दोस्तों सौ रुपये Deposit करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी जो यूपीआई आईडी है इस आईडी को हमें कॉपी करना है दोस्तों सबसे पहले, ठीक है। तो इस यूपीआई आईडी को मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ, ये यूपीआई आईडी कॉपी कर ली है। कॉपी करने के बाद हम
आपने जो इनके H D F bank की U P I I D आपने जो कॉपी की थी वो यहाँ कॉपी करके, या तो आपका ऑप्शन यहाँ पर न्यू पेमेंट दे रखा होगा, अगर न्यू पेमेंट ऑप्शन नहीं है तो पे टू I D है। इस पे टू I D पर आप क्या करेंगे दोस्तों, क्लिक करेंगे। जैसे पे टू I D पर आप क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ आपका pay to U P I I D enter U U P I I D आएगा। और जैसे ही U P I U P I enter I D है तो उसमें आप क्या कर देंगे, जो कॉपी की गई है उस चीज़ को यहाँ पर आप दोस्तों पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन दर्शा रखा है कंटिन्यू, तो आप उस कंटिन्यू पर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों। ठीक है, जैसे ही आप कंटिन्यू पर करते हैं तो उसके आपका पे डालना है और पे कितना है आपको सौ रुपये करने हैं दोस्तों, को पे करने हैं। सौ रुपये पे करने के बाद में आपको यहाँ एरो वाले पर उस पर पूरा क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको क्या आएगी, यहाँ इनकी सक्सेसफुल की ये आ जाएगी कंप्लीट जो कंप्लीट जो न्यूज़ है वो। यहाँ फिर लिखा होता है यूपीआई ट्रांजैक्शन आईडी, ये लिख लेना है दोस्तों। ठीक है, आप पेन के द्वारा कहीं पर लिख लेना। ये नंबर लिखने आपको, ये जो दिए गए हैं digit number UPI transaction ID, वहाँ हमें डालना होगा दोस्तों। तो यूपीआई ट्रांजैक्शन आईडी इसे लिख लो और एक दोस्तों यहाँ इसका क्या कर लेना है, स्क्रीनशॉट लेना है दोस्तों। ये मैंने ले लिया है स्क्रीनशॉट, क्योंकि स्क्रीनशॉट को नीचे फिल करना होगा दोस्तों।
ये यहाँ पर आ गए दोस्तों, है ना। बैक आते ही हम क्या करेंगे, ये इनके बैंक यहाँ अमाउंट डालेंगे। अमाउंट कितने हमें Deposit करनी है, सौ रुपये, तो सौ रुपये डाल देंगे। यहाँ हम ट्रांजैक्शन आईडी लिखेंगे। ट्रांजैक्शन आईडी कौन सी, जो हमने वहाँ स्क्रीनशॉट में लिखा था और लिखी थी ट्रांजैक्शन आईडी। तो यहाँ दोस्तों हम ट्रांजैक्शन आईडी लिख देंगे। सौ रुपये Deposit करने के बाद में हमने जो पेन से ट्रांजैक्शन आईडी नंबर लिखे थे वो डाल देंगे दोस्तों यहाँ पर। फिर दोस्तों कंफर्म ट्रांजैक्शन आईडी कॉपी करके पेस्ट कर लेंगे। दोस्तों एक ऑप्शन आपको दे रखा है रिमार्क का, तो इस अगर हाँ दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कौन सा, रिमार्क। इस रिमार्क में आपको अपना नाम लिखना है और चूज फील्ड्स में आपने जो स्क्रीनशॉट लिया है सौ रुपये पे का, वो यहाँ सबमिट, वो यहाँ पर आप क्लिक करके उसको लगा देंगे दोस्तों। ठीक है, तो इसमें रिमार्क में आप अपना नाम लिखेंगे।
जैसे दोस्तों मैंने, मैं ये किसी आईडी से सौ रुपये Deposit कर रहा हूँ तो वही आपको लाइव दिखा रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। और यहाँ फिर उसके बाद में हमने जो स्क्रीनशॉट ली है उसका चूज़ फाइल पर हम क्लिक करेंगे और उस स्क्रीन शॉट को डन करेंगे यहाँ पर। ये दोस्तों डन हो चुका है। यहाँ स्क्रीनशॉट, ये इसके नंबर वगैरह और उसके बाद में नीचे ये इसके वार्निंग वगैरह दे रखे हैं, तो आप इसको पढ़ लेना। ये सब करने के बाद आप एक बार रीचेक करेंगे और रीचेक कर आपके ट्रांजेक्शन रेफरेंस आईडी बिल्कुल सही है, आपका नाम सही है और आपने सही चूज़ फील्ड्स किया है। उसके बाद में आप क्या कर देंगे दोस्तों, सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद में दोस्तों आपको अपनी हिस्ट्री चेक कर लेना है। जैसे ही हम हिस्ट्री पे जाएंगे, यहाँ पर कुछ नहीं है। हिस्ट्री में हम ये देखेंगे, इधर deposit history, trade history, transaction history, withdrawal history वगैरह है। और यहाँ B T C, B T C पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ लिखेंगे I N R, I N पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप I N पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सौ रुपये Deposit है और ये आपकी आईडी का नाम, ये सब कुछ शो कर देगा। और आगे क्या दर्शा देगा आपको दोस्तों, यहाँ पर पेंडिंग दर्शा देगा। इसका अर्थ हो गया कि आपको पेंडिंग दिखा रखा है तो आपकी यानी सौ रुपये Deposit हो चुके हैं, हो चुके हैं। और ये चौबीस घंटे के अंतराल में आपके Deposit ई आपकी जो ईमेल आईडी है उस पर सक्सेस, सक्सेसफुल का क्या आ जाएगा, आपका मैसेज आ जाएगा। दोस्तों जैसे ही सक्सेसफुल का मैसेज आता है तो उसके बाद में आप क्या करेंगे, अपनी मेन्यू में जाएंगे और मेन्यू में जाने के बाद आपकी आईडी यहाँ से रेफ़र कर देंगे दोस्तों। रेफ़र करने के लिए दोस्तों आप रेफ़र आईडी कहाँ से हमने जो बनाई है, ये आपकी रेफ़र आईडी है रहेगी दोस्तों। जो, अ, जैसे ही आपका, अ, Deposit सक्सेसफुल हो जाता है उसके बाद में ही रेफ़र करना, क्योंकि आपका जो बेनिफिट मिलेगा तो Deposit होने के बाद में ये आईडी आपकी रेफ़र आईडी रहेगी दोस्तों। इसे आप, अ, कॉपी कर लेना और कॉपी करने के बाद आप अपने दोस्तों को शेयर कर देना दोस्तों।